आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi friends, our question is give the diagnostic features of Arthropoda. अगर हम बात करते हैं आपके animal kingdom के फाइलम Arthropoda के बारे में, तो ये जो आपका किंगडम है ये आपका लार्जेस्ट फाइलम होता है। अगर हम बात करते हैं Arthropoda के बारे में तो ये आपका लार्जेस्ट फाइलम है। इसके हम कुछ फीचर्स के बारे में बात करते हैं, जैसे कि हमारे क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है। तो जैसे कि आपका लार्जेस्ट फाइलम होने की वजह से इसमें आपके जो फीचर्स हैं वो जैसे कि आपका बायलेटरल सिमेट्री प्रेजेंट होती है। बायलेटरल सिमेट्री के साथ हम बात कर सकते हैं कि ये जो आपके ऑर्गेनिजम्स होते हैं ये कैसे होते हैं, ये आपके ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। मीन्स इनके अंदर आपकी तीनों जर्म लेयर्स हैं, वो आपकी जो आपकी जो तीनों लेयर्स होती हैं ये आपकी प्रेजेंट होती हैं। अब ये हमें कैसी हैबिटेट्स में मिल सकते हैं, अगर हम इनकी हैबिटेट्स के बारे में बात करते हैं तो ये आपके सभी टाइप्स की हैबिटेट्स में मिल सकते हैं। मीन्स हम कह सकते हैं कि ऑल टाइप्स ऑफ हैबिटेट्स में हमें मिल सकते हैं, जैसे कि लैंड, सोयल या फिर हम कह सकते हैं वाटर के अंदर। फिर हम बात करते हैं आपके फोर्थ डायग्नोस्टिक फीचर की कि इनके जो लिम्स होते हैं ये क्या होते हैं, इनके जो जॉइंटेड हैं वो होते हैं लिम्स। फिर हम बात कर सकते हैं इनके अंदर जो आपकी नेक्स्ट फीचर की अगर हम बात करते हैं तो इनकी बॉडी जो होती है वो आपके तीन पार्ट्स में सेगमेंटेड होती है। तो बॉडी है उसमें सेगमेंटेशन हमें देखने को मिलता है और ये जो बॉडी है ये आपकी सेगमेंटेड होती है। अगर हम बात करते हैं तो इनकी बॉडी में हमें किस तरह की सेगमेंटेशन देखने को मिलती है कि ये आपके तीन रीजन्स में डिवाइडेड होते हैं, हेड, थोरेक्स और उसके साथ साथ में आपका जो एब्डोमेन पार्ट होता है। फिर अगर हम फर्दर आपकी बात करते हैं तो इनके अंदर हमें क्या देखने को मिलता है, आपका वेल डेवलप्ड नर्वस सिस्टम देखने को मिलता है। वेल डेवलप्ड हम कह सकते हैं कि इनका जो डेवलपमेंट होती है नर्वस सिस्टम की ये आपका बिल्कुल वेल डेवलप्ड होता है। फिर हम बात कर सकते हैं इनके नेक्स्ट फीचर की, इनके अंदर हमें और क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं कि इनका जो हेड होता है वो आपका वेल डेवलप्ड होता है और हेड के अंदर आपके सेंसरी ऑर्गन्स भी प्रेजेंट होते हैं, सेंसरी ऑर्गन्स भी प्रेजेंट होते हैं। फिर हम बात कर सकते हैं इनके अंदर अदर फीचर्स हमें क्या देखने को मिलता है कि इनका जो एक्सोस्केलेटन होता है, एक्सोस्केलेटन ये कैसा होता है, हार्ड होता है, क्योंकि ये आपका बना होता है किससे, काइटिन नाम के एक सब्सटेंस से। So these are the various type of features which are found in a Arthropoda phylum. With this, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।